शुक्रवार की शाम सूरज ढलते ढलते एक और बुरी खबर दे गया है। अजमेर में शुक्रवार देर शाम तक आठ नए कोरोना के पॉजिटिव मामलों की पुष्टि हो गई है।
Delhi World Public School, India number one emerging school, जहां है academics, sports and performing arts का बेहतरीन combination।
Admissions open from pre-nursery to 9th.
ये पुष्टि उदयपुर की जो लैब है उन्होंने की है। उदयपुर की लैब इनके तमाम जांच के सैंपल भेजे गए थे और उदयपुर की लैब से अब ये पुष्टि हो गई है कि अजमेर के अंदर कोरोना के आठ नए मामले और आ चुके हैं। ये आठों जो नए मामले हैं, ये तमाम आठ, आठों के आठों कोरोना के मरीज़ इस रेल म्यूज़ियम जहाँ से गुरुवार को पॉजिटिव मरीज़ मिला था एक, उसी जगह के ये आठों के नए मरीज़ हैं। ये आठों खानाबदोश लोग हैं और इन आठों की अब मामले की पुष्टि हो गई है। प्रशासन ने इन तमाम खानाबदोशों की जो यहाँ पर 175 की संख्या बताई जा रही थी, इनके जांच ली थी, इनके सैंपल लिए थे और इनके सैंपल, कुछ सैंपल जो उदयपुर की लैब में भेजे गए थे और कुछ सैंपल अजमेर की लैब में थे, उनमें से उदयपुर की लैब से ये मामले की पुष्टि हो गई है। और इसके बाद पूरे शहर में और प्रशासन के अंदर एक अजीबो-गरीब स्थिति इस वक्त बन चुकी है। लेकिन हम लगातार एक बात को कह रहे हैं कि किसी प्रकार से शहरवासियों को पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एक चीज़ को यहाँ पर समझने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है कि 25 मार्च को यहाँ पर खाना बदोशों को आ, कैद किया गया था, रखा गया था यहाँ पर। उसके साथ में पुलिस की सख्त यहाँ पर पहरेदारी हुई थी, पुलिस के जवानों को यहाँ पर ड्यूटी पर लगाया गया था। यहाँ पर किसी प्रकार से कोई भी खाना बदोश व्यक्ति बाहर नहीं गया था, तो इसीलिए शहरवासियों को किसी प्रकार से पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है। वहीं एहतियातन तौर पर अजमेर की जो पुलिस है तो अलवर गेट थाने का जो क्षेत्र है वो इसी इलाके, इसी ये उसी थाना क्षेत्र में आता है ये इलाका, और इसके आसपास का जो एक किलोमीटर का एरिया है वो पूरी तरीके से सील कर दिया गया है। इसीलिए अब यहाँ पर लोगों को किसी प्रकार से घबराने की शहर में ज़रूरत नहीं है, क्योंकि यहाँ के जो खाना बदोश थे वो किसी प्रकार से शहर के दूसरी जगह पर नहीं गए थे। वहीं शुक्रवार को सुबह जो अराईं से एक पॉजिटिव मामला आया था, उन परिवारों के जो पांच सदस्य थे उनकी रिपोर्ट भी नेगेटिव आ चुकी है। उनके परिवार में से किसी और सदस्य को फ़िलहाल कोरोना नहीं है, लेकिन आठ नए मामलों की पुष्टि हो गई है। लेकिन अब एक जो बड़ा सवाल है कि आखिरकार ये जो मामले आए हैं अभी तक कोरोना के, ये खाना बदोश लोगों के आए हैं, जिसमें से आठ आज आए हैं, एक कल आया था, गुरुवार की सुबह आया था। ये जो नौ खाना बदोश लोग हैं, नौ लोगों में कोरोना वायरस आखिर फैला किस तरीके से है, इसकी अभी जांच चल रही है। इस पे अभी देख नज़र बनाए हुए अधिकारी, मेडिकल की टीम पड़ताल कर रहे हैं कि आखिरकार खाना बदोश लोगों के अंदर कोरोना वायरस पहुंचा कैसे, आखिर वो किसके माध्यम से पहुंचा, क्योंकि कई तरीके के सवाल यहां पर खड़े हो रहे हैं। संशय, प्रश्न चिन्ह कई चीज़ों के ऊपर लग रहे हैं। यहाँ पर पुलिस के तमाम लोग यहाँ पर ड्यूटी अपने दे रहे थे, कर्म पुलिसकर्मी यहाँ पर ड्यूटी दे रहे थे, नर्सिंग स्टाफ यहाँ ड्यूटी दे रहे थे, कई स्वयंसेवी संस्थाएं यहाँ पर भोजन पहुँचाने का काम कर रहे थे, कई निगम के जो अधिकारी हैं वो यहाँ पर देखरेख में लगे हुए थे। तो तमाम वो लोग हैं और उसके साथ में खाना बदोश लोग हैं। लेकिन एक बड़ी चिंता की बात है, जो तस्वीर अब हम आपको दिखा रहे हैं, ये 16 अप्रैल की तस्वीर है जो अमर प्लाजा के इलाके के पास की है, जहां पर खाना बदोश किस तरीके से सड़कों पर बैठे हुए हैं। इन तस्वीरों को आप गौर से देखिए। प्रशासन का कहना है कि तमाम खानाबदोश लोगों को उन्होंने होम शेल्टर में रख लिया है, लेकिन 16 अप्रैल की जो ये तस्वीर है, जो अमर प्लाजा इलाके की है, ये तस्वीर एक बहुत बड़ी चिंता को खड़ी करती है कि आखिरकार खानाबदोश लोगों को इस तरीके पे सड़कों पर क्यों छोड़ा गया है। क्योंकि ये खानाबदोश लोग कई इलाकों में जाते हैं, खाना लेने के लिए चल जाते हैं, मांगने के लिए चल जाते हैं और इधर उधर टहलते भी हैं। तो ऐसे में एक बड़ी समस्या शहर के लिए ये लोग हो सकते हैं जो कि शेल्टर होम में इस वक्त नहीं हैं। इसीलिए MTTV India अपने दर्शकों से और शहरवासियों से ये अपील करता है कि अगर आपकी गली मोहल्ले या आपको कहीं भी खाना बदोश लोग दिखाई देते हैं तो तुरंत प्रभाव से नज़दीकी थाने को इसके बारे में जानकारी दें, जिससे कि खाना बदोश लोगों को होम शेल्टर कर दिया जाए, उनको एक जगह पर रख दिया जाए, उनको क्वारंटाइन उस जगह पर कर दिया जाए, जिससे कि जो महामारी है कोरोना की वो दूसरी जगह पर ना फैले। एक दूसरा गंभीर सवाल जो है वो ये भी उठ खड़ा होता है कि 25 मार्च को जब तमाम खानाबदोश लोगों को होम शेल्टर किया गया तो प्रशासन ने यहाँ पर इन लोगों को मास्क की और सोशल डिस्टेंसिंग की पालना की और साबुन से हाथ धोने के नियम कायदे बताए थे। लेकिन ये खानाबदोश लोग हैं, इस तरीके से जागरूक लोग नहीं होते हैं, इसलिए उसकी जब पालना इन लोगों ने नहीं की है तो उसका परिणाम आपके सामने है कि आठ एक के साथ में आठ और नए मामलों की पुष्टि यहाँ पर हो चुकी है। और भी लगातार अभी जो लैब से रिपोर्ट आएगी उसके बाद ये स्थिति क्लियर हो पाएगी कि, कि आखिरकार इन खानाबदोश लोगों में से किसी और को भी है या नहीं है। लेकिन अभी तक की जो जानकारी है 130 तकरीबन लोग बताए जा रहे हैं खानाबदोश लोग जिनके सैंपल ले लिए गए हैं, उसमें से आठ मामलों की यहाँ पर कोरोना की पुष्टि हो गई है। लेकिन एक बड़ी चिंता और एक बड़ी चुनौती ये दिखाई देती है कि खाना बदोश लोगों को होम शेल्टर किया जाए, खाना बदोश लोगों को शहर में इधर उधर घूमने ना दिया जाए, होम शेल्टर कर कर इनको दूरी के साथ रखा जाए, क्योंकि अगर इनको दूरी के साथ में नहीं रखा गया तो एक बड़ी चुनौती और बड़ी समस्या सामने आ सकती है, क्योंकि बाकी के जो खाना बदोश लोग हैं जिनमें फ़िलहाल कोरोना का संक्रमण नहीं है, उनमें ये कोरोना का संक्रमण फैल सकता है। उसके साथ ही एक बड़ी दिक्कत की बात जो प्रशासनिक अधिकारियों के अमले में इस वक्त आ रही है कि लगातार खानाबदोश लोगों को एक जगह पर कैद करने की बड़ी समस्या है। उसके साथ में जो निगम के और सफाई कर्मचारी यहाँ पर पहले तैनात थे रेल म्यूजियम में, उन तमाम कर्मचारी को होम क्वारंटाइन कर दिया गया है। सफाई कर्मचारी होम क्वारंटाइन हो चुके हैं। नए कर्मचारी फ़िलहाल अभी तक जो हमारी जानकारी है वो यहाँ पर किसी प्रकार का सफाई कर्मचारी यहाँ पर मौजूद नहीं है, लेकिन निगम प्रशासन ये कोशिश कर रहा है कि किसी को इसकी जिम्मेदारी दी जाए और उनके लिए पीपी सूट की व्यवस्था की जाए और पीपी सूट पहनकर ही यहाँ पर लोग जाएं और उसके बाद यहाँ पर सफाई करें।
सैनिटाइज इस इलाके को करें। लेकिन शहरवासियों को एक बार फिर हम आ, अपने दर्शकों को और पूरी जिम्मेदारी के साथ शहरवासियों को ये बताना चाहते हैं कि खानाबदोश लोगों के अंदर लोगों से जिस तरीके से कोरोना मामलों की पुष्टि हो रही है उससे दहशत में आने की ज़रूरत नहीं है, उससे किसी प्रकार से घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये तमाम जो खानाबदोश लोग थे वो कहीं शहर में शहर में चहलकदमी इन लोगों ने नहीं की थी, जहाँ ये तमाम खानाबदोश लोग होम शेल्टर में थे जिनकी रिपोर्ट अभी तक कोरोना पॉजिटिव आई है। इसीलिए किसी प्रकार से पैनिक होने की या घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आ, सरकार ने ये कहा है कि कोरोना महामारी के दौरान जो 21 अप्रैल से जो रियायत दी जाएगी वो रियायत उन इलाकों के लिए है जिन इलाकों के अंदर कर्फ्यू नहीं है। हालांकि इस इलाके के एक किलोमीटर के दायरे में ये समस्या देखने में आएगी कि इक्कीस अप्रैल को यहाँ पे किसी प्रकार की रियायत नहीं दी जाएगी, लेकिन जिन इलाकों में कर्फ्यू नहीं है वहाँ पर एक बड़ी रियायत उन लोगों को मिल सकती है। हालांकि इस बारे में 19 और 20 अप्रैल को भी एक बैठक हो सकती है और उस बैठक के अंदर ये निर्णय किया जाएगा कि क्या अजमेर शहर के अंदर पूरी तरीके से जो रीको इंडस्ट्री एरिया औद्योगिक इकाइयों को और किस, किसानों को यहाँ पर आसपास में जो रियायत दी गई है, क्या उस रियायत के गाइडलाइंस की पालना किस तरीके से होगी और वाकई क्या छूट मिलेगी या नहीं मिलेगी। हालांकि अभी तक की जो ताज़ा स्थिति है उसके मुताबिक गाइडलाइन को पूरी तरीके से तमाम रियायत जिन लोगों को मिलेगी उनको फॉलो करना है। सरकार पूरी तरीके से निगाहें अपनी बनाई हुई है, प्रशासनिक अधिकारी और मेडिकल की टीम को दिशा निर्देश जारी हो चुके हैं। स्क्रीनिंग लगातार होगी। सरकार ने आज जब मुख्यमंत्री ashok gehlot ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है तो उसमें भी बिल्कुल स्पष्ट तौर पर कह दिया है कि एकदम से रैपिड टेस्टिंग लोगों की नहीं की जा सकती है, इसीलिए शुरुआती तौर पर हम स्क्रीनिंग करा रहे हैं और उसके बाद में जब हमको किसी प्रकार का कोई संदिग्ध नज़र आता है तो उसकी टेस्टिंग कराई जा रही है। एक बार फिर MTTV India अपने दर्शकों से और शहरवासियों से ये अपील करता है कि आठ नए मामलों की पुष्टि होने के बावजूद भी हम पूरी जिम्मेदारी के साथ एक बात अपने दर्शकों को कहना चाहते हैं कि किसी प्रकार से पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आपको तमाम डब्ल्यू एच ओ और स्वास्थ्य विभाग की जो गाइडलाइन फ़िलहाल मिली है उनको फॉलो करने की ज़रूरत है, लॉकडाउन की पालना करने की ज़रूरत है। किसी भी प्रकार से कोरोना महामारी में इस वक्त ऐसे घबराने की ज़रूरत नहीं है कि आ, पूरे शहर में कोरोना का वायरस फैल जाएगा, ऐसा नहीं है। सरकार और प्रशासन और मेडिकल की टीम पूरी मुस्तैदी के साथ काम कर रही है।